हेलो बच्चों, let's see this question. Lead spheres of diameter 6 centimeter dropped into cylindrical beaker containing some water are and are fully submerged. If the diameter of the beaker is 18 centimeter and water rises by 14 40 centimeter, find the number of lead spheres drop in the water. ठीक, तो चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे क्या है, एक ली हमें क्या है, स्फीयर स्फेयर है, ठीक, जिसका डायमीटर हमें सिक्स सेंटीमीटर दिया है, ठीक। उसे एक सिलेंड्रिकल, यहाँ से अगर हम देखें तो यहाँ से एक सिलेंड्रिकल हम बीकर बना लेते हैं, ठीक। यहाँ से एक सिलेंड्रिकल बीकर है मेरा, ठीक, जिसका हमें क्या दिया हुआ है, जो कि बीकर बना दिया, ठीक। इसमें क्या है कि स्फेयर डाले जाते हैं, ठीक। यहाँ से अगर हम देखें तो इस तरह के छोटे छोटे क्या है, इसमें स्फेयर डाले जाते हैं, ठीक। इसमें पहले हमारा क्या था, इतना पानी था, ठीक। यहाँ से अब स्फेयर इसमें डाल दिया गया तो इसका जो वाटर है वो कितना हो गया, यहाँ से हमारा राइस कर गया भाई, कितना राइस कर गया, यहाँ से हमारा ये अगर देखें हम तो यहाँ से लिख देते हैं इसको एच कितना ये राइस कर गया, फोर्टी सेंटीमीटर राइस कर गया हमारा, ठीक। और यहाँ से अगर हम डायमीटर देखें इस बीकर का तो यहाँ से इसके डायमीटर हम लिख सकते हैं कि ये कितना है हमारा 18 सेंटीमीटर है, ठीक। और यहाँ से हम अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे तो इसका अगर हम की कंसेप्ट अगर हम देखें तो की कंसेप्ट क्या होगा, हमसे क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है कि नंबर ऑफ लीड स्फेयर, मतलब कि ये जो लीड स्फेयर है इसके नंबर हमें बताने हैं कि कितने नंबर इसमें डाले जाएंगे, ठीक। तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा कि जितना हमारा वॉल्यूम ऑफ वाटर रेज्ड होगा उतना ही हमारा क्या हो जाएगा, N into volume of lead sphere होगा, ठीक। तो यहाँ से क्या लिखेंगे कि volume of volume of water raised water raised is equal to N, N क्या है हमारा number of lead sphere into volume of, यहाँ से लिखेंगे volume of each lead sphere, ये होगा, ठीक। बस इस क्वेश्चन को हम क्या करते हैं, अब सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से अगर देखें तो हमें डायमीटर ऑफ लीड स्फेयर कितना दिया हुआ है, यहाँ से अगर हम देखें कि diameter of lead sphere lead sphere ये दिया हुआ है हमारा सिक्स सेंटीमीटर, ठीक। तो यहाँ से हमारा जो रेडियस हो जाएगा, यहाँ से लिखेंगे radius radius of lead sphere ये कितना हो जाएगा सिक्स बाई टू, तो थ्री सेंटीमीटर, ठीक। इसको हम लिख लेते हैं छोटी R is equal to three centimetre हम, ठीक। और यहाँ से अगर हम देखें तो हमारा वॉल्यूम ऑफ लीड स्फेयर क्या हो जाएगा, हमारा फॉर्मूला पता है four by three pi R cube, ये होगा, ठीक। अब यहाँ से अगर हम डायामीटर देखें, यहाँ से diameter of cylindrical beaker cylindrical beaker तो ये हमें दिया हुआ है ना, ये दिया हुआ है 18, तो यहाँ से लिखेंगे 18, यहाँ से सेंटीमीटर। तो यहाँ से अगर हम रेडियस देखें, यहाँ से लिखेंगे रेडियस ऑफ सिलेंड्रिकल व्हीकल, ये कितना हो जाएगा, इसको कैपिटल आर से लिखेंगे, ये हो जाएगा 18 बाई 2, यहाँ से 9 सेंटीमीटर, ये हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ से देखिए राइज इन वाटर कितना दिया हुआ है, rise in water level, rise in water level ये हमें दिया हुआ है क्या 14, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ से हम मान लेते हैं h is equal to 14 centimetre. यहाँ से अगर हम की कंसेप्ट को लेकर अब क्वेश्चन को अब सॉल्व करें हम, तो यहाँ से क्या लिखेंगे कि volume of, volume of water raised, water raised is equal to कितना हो जाएगा हमारा नंबर ऑफ लीड स्फेयर, तो एन लिखेंगे और यहाँ से लिखेंगे क्या volume of, volume of lead sphere, ये हो जाएगा हमारा, ठीक। तो यहाँ से क्या हो जाएगा वॉल्यूम ऑफ वाटर रेज्ड कितना हो जाएगा, यहाँ से लिखेंगे तो ये हो जाएगा पाई आर की जगह पे कितना आ जाएगा 9, तो यहाँ से आ जाएगा 9 स्क्वायर इंटू में 40 इज इक्वल टू एन इंटू यहाँ से स्फेयर का वॉल्यूम यहाँ से लगाया तो फोर बाई थ्री पाई और यहाँ से हो जाएगा 3 इसका रेडियस है तो थ्री क्यू, ये हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ से पाई से हम पाई हटा सकते हैं ना, तो ये हो जाएगा 81 इंटू में 40 is equal to N in into four by three into three into three into three, तो एक थ्री से थ्री जाएगा हमारा, कितना आ जाएगा value N is equal to, यहाँ से अगर हम देखें तो 81 इंटू 40 और यहाँ से हमारा कितना आ जाएगा 3 इंटू 3 और यहाँ से हमारा कितना हो जाएगा यहाँ से ये इंटू में 4, तो 3 से जाएगा कितने टाइम से अगर हम देखें तो ये जाएगा हमारा 9 से हम कट कर सकते हैं ना 9 टाइम्स में, ठीक, ये और ये जाएगा हमारा यहाँ से 10 टाइम्स में, तो एन इज इक्वल टू आ जाएगा 90। तो यहाँ से नंबर ऑफ लीड यहाँ से लिख देंगे कि number of lead sphere, number of lead sphere is equal to 90, ठीक। तो ये हमारा क्या हो जाएगा यहाँ से इसका हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से क्या लिखेंगे कि using this key concept we solve this question. Hope you understood it well. Best of luck, thank you.